Hello student, welcome to my YouTube channel R N education foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे प्रायिकता, जिसके पहले आप पढ़ रहे हो इसमें यानी इसके पहले पढ़ चुके थे sapratibandhprayeekta कि कैसे हम सूत्र को अप्लाई करते हैं, सूत्र क्या होता है वो आप अच्छे से समझ भी, समझ भी चुके हो, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई प्रॉब्लम हुई होगी। अगर आप नए व्यूअर हो तो इसके पहले का आप देख लीजिएगा। और सबसे ज़्यादा आपके जरूरी है कि जो इसमें आप घटनाएं हम बताने जाएंगे, अभी कुछ घटना पढ़ेंगे तो एक खेल खेल में प्रायिकता पढ़ते, क्लास टेंथ को पढ़ा है, उसमें लिखा हुआ प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है खेल के, आइए खेल खेल में प्रायिकता पढ़ते, इसी प्ले इसके नीचे भी मिल जाएगी आपको। इसमें जब मिलेगा तो आप देख के आसानी से पूरी इसकी वीडियो को पढ़ लीजिएगा, क्योंकि कैसे सिक्का उछालते हैं तो उसमें एक सिक्का उछाला, दो सिक्का उछाला, तीन या चार सिक्का उछाला जाए तो प्रदत्त समष्टि कैसे प्राप्त होता है, या पासा उछाला जाए या अन्य कोई घटना हो, चाहे जैसे हो ताश पे, वो आपको बताएं, वो अच्छे से समझ लीजिएगा तभी इसमें समझ में आएगा, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे हम डाल नहीं सकते, उसमें हमें बहुत टाइम लगेगा। तो उसमें एक बार देख लोगे वीडियो, आपको समझ, कोई लिखने की जरूरत नहीं, बस एक बार वीडियो देख लीजिए, अच्छे से समझ में आएगा। आइए उसी पर हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कुछ हमारे पास क्वेश्चन है जो उसके आगे हमने पढ़ा था जहाँ तक, उसी के आगे। हमने चार नंबर क्वेश्चन तक सॉल्व किया था, पाँच नंबर आपको क्वेश्चन कहा था कि पाँच नंबर आपने सॉल्व कर लिया, फिर भी आपने कमेंट्स बॉक्स में कोई मैसेज नहीं किया, तो इसीलिए आगे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगर आप तब भी कोई अभी भी वीडियो कभी भी देख रहे हो किसी भी टाइम, अगर आपको कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम होती है तो आप कभी भी मैसेज कर सकते हो, उसके लिए हमें कोई समस्या नहीं, आपको सोल्यूशन तुरंत मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है निम्नलिखित, इसमें लिखा गया है, कह रहा है निम्नलिखित पर छः से नौ तक के पी ई बाई एफ का मान ज्ञात कीजिए। एक सिक्के को तीन बार उछाला गया, कह रहा है एक सिक्के को तीन बार उछाला गया तो इसकी प्रदत्त समष्टि क्या होगा। तो सबसे पहले हम छह नंबर बात करते हैं, इसमें एक दो तीन, तीन क्वेश्चन है, एक सिक्के को तीन बार उछाला गया तो तीन बार उछालने पर क्या क्या आता है आप जानते हो। अगर उछाला जाए तो आपको हमसे करली ब्रैकेट में तो ये ट्रिपल हेड, यानी एक सिक्के को ट्रिपल हेड हो गया, फिर ऐसे लिख देंगे एच एच एक एच कम कर दो, फिर आपकी एक एच और कम करो, एच टी टी हो गया, फिर क्या करो टी एच और एस हो जाएगा, फिर टी टी एस होगा और लास्ट में देखो टी एच टी होगा और एच टी एच ये हो जाएगा, और टोटल इसके बाद लास्ट में टी टी और टी, ये इतनी घटना बन गई। मतलब टोटल गिन लो आठ है, क्योंकि एक सिक्के को तीन बार उछाला जाता है तो उसकी टू की पावर कितना हो जाएगा, अगर एक हेड या टेल आता है तो टू की पावर थ्री बराबर कितना एट, तो देखो एट है कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ये आठ घटना हो गई, तो आठ होनी चाहिए था। अब जैसे कह रहा क्वेश्चन वैसे आप ले लीजिए। चलिए फर्स्ट में आते हैं। फर्स्ट में ई एक घटना दी गई, वो क्या दी गई है उसको आप ध्यान से लिख लो। कह रहा है ई ये घटना तीसरी उछाल पर, क्या कहा गया कि तीसरी उछाल पर चित। चलिए तीसरी उछाल पर चित ढूंढो कहाँ है, यहाँ पे है, तीसरी उछाल पे ध्यान देना है। तो एच एच और एच हो गया, फिर तीसरी उछाल, पहली उछाल, दूसरी, तीसरी, फिर पहले दूसरी इसमें नहीं, इसमें भी नहीं, इसमें है, तो ये क्या होगा, टी एच एच हो जाएगा, ये हुआ। फिर यहाँ पे भी है टी टी एच हो गया, फिर यहाँ पे नहीं, नहीं इसमें है एच टी एच, यही तो कहा गया। तीसरी उछाल पे चित, चित का मतलब क्या होता है, हेड बोलते हैं, और पट का मतलब टेल होगा। तो तीसरी उछाल पर चित, देखो तीसरी उछाल पर चित है, ये इस पे चित होना चाहिए, उसके पहले जो कहा गया उससे पहले हमें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। फिर कह रहा है दूसरा एफ लिखा गया है, अगर एफ की बात करते हैं पहले दोनों उछाल पर चित्र, देखो कहा गया है कि पहली दोनों उछाल उछालों पर चित, अगर पहले दोनों उछालों पर चित निकालो कि पहले दोनों उछालों पर चित हो तो ढूंढो इसी में से, पहले और दूसरे में ये है ना, तो चित है, हेड हेड और हेड हो जाएगा। फिर इसमें दोनों पे, हाँ इसमें भी है हेड हेड और फिर टेल हो गया। फिर इसके बाद इसमें है, नहीं है, इसमें है, नहीं है, अब इसके बाद कोई नहीं तो करली ब्रैकेट क्लोज कर दो। अब इन दोनों में सबसे पहले तीनों वैल्यू हम देख लेते हैं, अब कॉमन क्या बन रहा है, क्योंकि कॉमन भी लेना सक, लिया जाता है। ई इंटरसेक्शन एफ बराबर क्या होगा, अगर निकालोगे तो देखो दोनों में कॉमन क्या है, हेड यहाँ पे भी और ट्रिपल हेड यहाँ पे भी, और कोई कॉमन है नहीं, और कोई नहीं है, तो हम हेड को ऐसे ले लेते हैं कॉमन, ये हो गया ट्रिपल हेड। तो आपको ये मालूम हो चुका कि इसमें वैल्यू क्या होगी कि इनके लिए ट्रिपल हेड है। अब ट्रिपल हेड है तो आप देखो इनमें तीनों हो गए कॉमन। अब इसमें नंबर निकालना है कि नंबर इसके क्या होंगे। जब नंबर निकालेंगे तो देखो इसका नंबर कितना होगा कि सबसे पहले अगर एन ई निकाले तो एन ई में कितने एलिमेंट्स हैं, देखो गिनो, एक कॉमा लगा के दो तीन चार, कॉमा के जो लिखा तीन चार एलिमेंट है। और एन एफ पे निकालो तो देखो एन एफ में कितने हैं, दो एलिमेंट है। और एन ई इंटरसेक्शन एफ में कितने हैं आप देखोगे एक है, सबका निकाला है। हमें एक चीज निकालना probability P E by F याद करना है। तो पी ई बाई एफ में तो सबसे पहले क्या निकाल लो, अगर इसकी probability निकालते हैं पी ई इंटरसेक्शन एफ अगर निकालोगे तो ये क्या कहेगा, एन ई इंटरसेक्शन एफ और बटे क्या होता है, एन एस होता है। तो एन एस बराबर कितने होंगे, अगर टोटल इसमें गिनोगे तो एन एस बराबर कितना होगा, आप लिख सकते हो एन एस बराबर कितना, एट हो गया। अभी आपको बताया कि अगर एन एस मिलता है तो इसमें तीन सिक्के को उछाला एट हो जाएगा, तो वैल्यू रखो एक बटा कितना आठ हो गया। फिर हम पी एफ निकालेंगे, अगर पी एफ निकालो तो कितना होगा, आप यही कहोगे एन एफ बटे कितना एन एस होता है। अभी आपको फार्मूला ये बताया था पीछे। तो एन एस का मतलब कुल बिंदुओं की संख्या, इसकी वैल्यू कितना दो और बटे कितना आठ ये होगा। और हमें फार्मूला क्या ज्ञात करने का रहा, आपको याद भी होगा कि कहा गया था ई बाई एफ ज्ञात कीजिए, मतलब पी ई बाई एफ। अगर ई बाई एफ ज्ञात करना तो आप पढ़े थे पी ई इंटरसेक्शन एफ और बटे क्या होगा, नीचे एफ है तो ये पी एफ हो गया। अब आप देखो इसकी वैल्यू पुट कर दो, इसकी वैल्यू कितना वन बाई एट हो गया और इसकी वैल्यू टू बाई एट, तो ये इससे कट गया, तो ये कितना आ गया वन बाई टू आ गया। तो बस हमें ऐसे ही सॉल्व करना था, इसमें आपको कोई समस्या नहीं रही होगी कि कोई समस्या रही होगी। अब स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। तो देखो बस क्वेश्चन को सॉल्व करने का मेथड आपको पता ही चल हुआ है, क्योंकि हमने कहा था खेल खेल में जो प्रायिकता पढ़े उसको आप वीडियो अच्छे से देख लीजिएगा, तो ये आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं, याद करने का तरीका हम बता दे रहे हैं। बस ऐसे जैसे हमने कहा एक एक एच यहाँ तीनों लिखे, एक टी कम किए, फिर दो वो एक एच कम किए, फिर दो एच कम किए, फिर कम होने के बाद टी लिखे, फिर एच, फिर टी को बढ़ाते चले गए, फिर H T H T T T ऐसे लिख दिए। तो आसानी से याद कर लो, क्योंकि याद रहेगा तो बहुत आसान रहेगा, नहीं याद करोगे तो आपके लिए जरूर समस्या हो जाएगी। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ये वाला तो हो गया, फिर अगला क्या है कि इसमें दिया गया है क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड ले लिए, कहा गया ई, ई का मतलब है न्यूनतम दो चित, न्यूनतम दो चित मतलब दो चित से कम ना हो, पहले दूसरे नहीं कह रहा, ऐसा का मतलब न्यूनतम दो से कम ना, न्यूनतम मतलब जैसे हमने कहा कि न्यूनतम दो दो लड्डू सबको बांट दो, तो एक लड्डू दोगे तो गलत हो जाएगा ना, दो दोगे कोई दिक्कत, तीन दोगे तब भी तो कहोगे ना न्यूनतम दो से न्यूनतम नहीं चार दो दोगे तब भी आप कहोगे कि आपको पंद्रह अगस्त में कहा गया तो किसी को दो दिया, किसी को चार दिया, किसी को छः दिया, लेकिन किसी को एक लड्डू दिया तो न्यूनतम क्या है, न्यून का मतलब दो से कम नहीं है, दो से ज़्यादा। तो आपको यही ध्यान देना है इस क्वेश्चन पे कि इन बच्चों को देखो यहाँ पर जितना है उनके लिए आपको उससे ज़्यादा लेना है, यानी न्यूनतम दो चीज से ज़्यादा। सबसे पहले न्यूनतम दो वालों को ढूंढो, तो दो का कितना एच एच टी हुआ, और कहीं यहाँ एक है, यहाँ दो है, फिर टी एच एच हुआ, और यहाँ पर देखो कहीं पर ये है एच टी एच हुआ, न्यूनतम दो चित हो गया। लेकिन क्या तीन में भी तो न्यूनतम दो है, दो से कम तो नहीं है, इसलिए हम क्या कर लेंगे एच एच और एच ये ले लिया। देखो अगली घटना लिखी गई इसमें एफ है, तो एफ क्या लिखा गया है कि करा अधिकतम एक चित, एक ध्यान देना इसमें थोड़ी सी गलत लिखी गई, अधिकतम एक चित के स्थान पे जो अधिकतम लिखा है यहाँ अधिकतम क्या होगा, दो चित होगा।
ये आपको ध्यान देना है। अगर यहाँ पर जो लिखा गया है अधिकतम, ये एक नहीं होगा, यहाँ पर कितना होगा, दो चित होगा। याद रखना, नहीं तो क्वेश्चन में आंसर गलत हो जाएगा। इसका दो चित है तो अधिकतम दो चित वाला आप ढूंढो। जब आप ढूंढोगे दो चित कौन सा हो जाएगा, इसमें अगर बात करें दो चित, तो दो चित अधिकतम दो चित, अधिकतम दो चित में कौन कौन सा है, केवल अधिकतम दो से ज्यादा ना हो तो इसको आप निकाल दो, अधिकतम दो है और इसके बाद सारी वैल्यू आ जाएगी, यानी एच एच टी हो जाएगा, एच टी टी हो जाएगा, टी एच एच हो जाएगा, फिर टी टी एच हो जाएगा, टी एच टी हो गया, एच टी एच हो गया और ट्रिपल टी आ गया। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें कहीं अधिकतम दो से दो वाले को तो हमने ले लिया, एक वाले भी ले लेगा और जिसमें नहीं होगा वो भी हो जाएगा, क्योंकि दो से ज्यादा नहीं होने चाहिए। एक हमने ट्रिपल एच को छोड़ दिया। अब इसमें क्या करेंगे, वैल्यू निकालो, ई इंटरसेक्शन एफ अगर निकालोगे तो देखो क्या क्या आएगा, कॉमन दो चित इसमें भी है, इसलिए हेड हेड टेल हो गया, ये हो गया। फिर देखो टी एच एच ये हो गया, टी एच एच ये हो गया, फिर एच टी एच ये हो जाएगा, एच टी एच ये निकल के आ गया। अब इसमें आ गया तो हमारे पास नंबर तो हमें जो निकालना है ई बाई एफ ज्ञात करना है, तो अगर हम ले लेते हैं एन एफ में ले लो, एन एफ में कितना, एक दो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन एलिमेंट है। और एन ई इंटरसेक्शन एफ ले लो, इसमें कितने एलिमेंट है, एक दो तीन एलिमेंट है। और एन एस में आप जानते हो कितने हैं, आठ है, क्योंकि एक सिक्के को दो बार उछाला गया तो उतने होगा। तो हमें क्या ज्ञात करना है, अगर हम सबसे पहले पी एफ निकाल लें तो पी एफ बराबर क्या होता है, एन एफ बटे एन एस होता है। तो एन एफ की वैल्यू कितना है, सेवन और बाई कितना, एट। और पी ई इंटरसेक्शन एफ निकालो तो क्या होगा, आप निकालोगे एन ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा, एन एस हो जाएगा। वैल्यू पुट करो, इसकी वैल्यू कितना, तीन है, इसकी वैल्यू आठ। और आपको क्या कहा गया कि ज्ञात करिए पी ई बाई एफ ज्ञात कीजिए, यानी ई बाई एफ ज्ञात करना है, इसलिए एफ निकाले थे। तो आप जानते हो पी ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा, पी एफ, क्योंकि एफ नीचे है। तो इसकी वैल्यू कितना, तीन बटे आठ, और इसकी वैल्यू देखो सात बटा आठ हो जाएगा। तो ये एट से एट कैंसिल आउट हो गया, तीन बटे कितना आ गया, सात। ये इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो देखो कितना आसानी से आप निकाल ले रहे हो, बस ऐसे आप ध्यान देते रहिए, कोई आपको क्वेश्चन ध्यान देना, उसमें मिसप्रिंट है बुक में, क्योंकि अगर नहीं आंसर मैच करेगा तो आंसर मैच करने के लिए उसमें हमने सही इंग्लिश मीडियम की बुक देखोगे तो आपको करेक्ट मिल जाएगा।
आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए फिर ऐसे क्वेश्चन बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, लेकिन आपको घटना अगर बनाना आता होगा तो हमने एक चीज़ कहा था कि आप जरूर पीछे की वीडियो जो आपको दो जस्ट देख लीजिएगा, जिसमें आप आसानी से समझ जाओगे। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सात नंबर ये छः नंबर का आप ये क्वेश्चन को आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो। हमें नहीं लगता है कि छः नंबर में आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली है। सेकंड नंबर अधिकतम दो पट और न्यूनतम दो पट, इसको आसानी से सॉल्व कर लोगे। नहीं सॉल्व करना तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दें, हाँ सर नहीं सॉल्व करोगे, सेम ऐसे ही होगा। अब आगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। तो सेवन में थोड़ा सा दो सिक्के कुछ अलग है, इसीलिए वो अलग घटना दे रही है। तो चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है दो सिक्के को एक बार उछाला गया, तो दो सिक्के को एक बार या एक सिक्के को दो बार, दोनों बात एक है। तो ये एच एच आएगा और क्या आएगा, एच टी आएगा, टी एच आएगा और टी टी आएगा। ये कैसे हम बनाते हैं, आप पीछे आके खेल खेल में जो प्रायिकता पढ़ते हैं उसकी वीडियो जरूर देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, कभी याद करने की कोई जरूरत नहीं। अब इसमें पहला नंबर दे रहा है ये एक घटना है, ये एक घटना है, वो क्या कह रहा है, एक सिक्के पर पट प्रकट होता है। क्या कहा गया है, एक सिक्के पर पट प्रकट होना, पट प्रकट होना या होता है। तो एक सिक्के पर पट, पट का मतलब टेल, एक सिक्के पर कहा गया, तो एक सिक्के पर पट यहां पे है, तो ये क्या होगा, एच टी होगा और इसके बाद टी एच होगा, ये तो होगा, दोनों पर नहीं हुआ, एक सिक्के पर पट प्रकट हुआ इसलिए हो गया। एफ क्या कह रहा है कि अगला देखो, एक सिक्के, एक सिक्का, सिक्का या सिक्के, सिक्के पर चित प्रकट होना, एक सिक्के पर चित प्रकट होना, चित का मतलब हेड, तो ये दोनों हेड है इसलिए नहीं हो सकता, तो ये क्या आ जाएगा एच टी और ये क्या होगा टी एच, दोनों आ गया। अब दोनों में आप क्या कर लो, कॉमन ले लो, अगर कॉमन ले लोगे तो कितना दे देगा, अगर ई इंटरसेक्शन एफ निकालते हैं तो ये क्या दे देगा, एच टी और टी एच आप दे ही देगा। अगर इसमें नंबर की बात करते हैं तो एन एफ में नंबर निकालो कितना दो, और एन ई इंटरसेक्शन एफ इसमें नंबर निकालो तो कितना हो जाएगा, इसमें भी तो दो आएंगे। इसकी हम probability निकाल लेते हैं। अगर हम probability निकालते हैं पी एफ की, तो आप पढ़े थे एन एफ बटा कितना, एन एफ बटा एन एस, तो एन एस कितना है नहीं मालूम है, एक दो तीन चार, यानी एन एस बराबर कितना है चार है, इसी को गिन लेते हैं तो ये चार आ गया। अब आप वैल्यू पुट करो, इसकी वैल्यू दो और इसकी वैल्यू कितना चार, फिर निकालो पी ई इंटरसेक्शन एफ, अगर इसमें निकाले या इसको कट करना चाहो दो दूनी चार, तो कितना हो जाएगा एक बटा दो। इसका निकालेंगे तो आप लिख सकते हो इसमें कि एन ई इंटरसेक्शन एफ बटे कितना एन एस हो जाएगा, ये भी कितना दो बटा चार, क्योंकि इसकी वैल्यू यहाँ पर दो लिखी है और टोटल वैल्यू चार, एक बटे कितना दो। और हमें आप जानते हो कि निकालना क्या है कि पी इंटरसेक्शन यानी पी ई बाई एफ ज्ञात करना है, तो आप क्या लिख सकते हो पी ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा पी एफ, क्योंकि एफ नीचे था, इसकी वैल्यू एक बटा दो और इसकी वैल्यू भी एक बटा दो, काट दोगे तो एक आ जाएगा। तो ये इसका आंसर हो जाएगा जो आसानी से हमने निकाल लिया, इसमें आपको कोई समस्या नहीं होगी, कोई समस्या। देखो कितना आसान आसान क्वेश्चन है, बस आपको समझना है कि कैसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि घटना अगर आपको ये बनाना आ गया तो क्वेश्चन में बेसिक जानकारी आप क्लास इलेवन से लेकर आए हो, अगर आपको हम तब भी कह रहे हैं नहीं समझ में आता तो खेल खेल में जाके प्रायिकता पढ़ते हैं, उनको वीडियो को देख लोगे तो आपको बहुत आसानी समझ में, लिखने की नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप बेसिक जानकारी उसमें हमने बहुत अच्छे से दिया है, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अब इसको हम रफ कर देते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको देखते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर है, क्या कह रहा है, सेकंड नंबर लिखा हुआ है कि ई कोई पट प्रकट नहीं होता। अगर कोई पट ना आवे तो क्या आएगा, पट का मतलब टेल, तो हेड आएगा। कोई पट ना आवे तो यही तो आएगा, हेड हेड आएगा कि नहीं, यही तो कह रहा कोई पट ना, एक सिक्के को दो बार उछालोगे तो इसमें हेड आएगा, हेड टेल आ गया तो टेल आएगा तो उसमें पट आ गया। दूसरे में देखो एफ कह रहा है, क्या कह रहा है कि एफ कोई चित, कोई चित प्रकट नहीं होता है, यानी इसमें कह रहा है कोई चित ही प्रकट ना हो, उसमें क्या था कोई पट ना हो और इसमें कोई चित ही प्रकट ना हो। जब कोई चित ना प्रकट हो तो क्या हो जाएगा, कहोगे टी टी आ जाएगा, आ गया टी टी। जब टी टी आ गया, अब इसमें इंटरसेक्शन एफ देखो कुछ कॉमन बन रहा है, कहोगे नहीं, तो ये क्या हो गया जीरो, तो जीरो हम लिख सकते हैं या इसी को हम लिख दें फाइव क्योंकि कॉमन नहीं है, तो रिक्त समुच्चय आ गया। जब रिक्त समुच्चय आ गया तब इसकी probability निकाल लो। अगर हम probability निकालते हैं तो हम पी एफ की निकालेंगे तो कितना होगा, आप जानते हो एन एफ बटे एन एस होता है, एन एफ की वैल्यू कितना है एक बटे कितना चार हो जाएगा। फिर अगर पी ई इंटरसेक्शन एफ निकालो तो कितना होगा, इसकी वैल्यू कितना जीरो बटे चार बराबर कितना जीरो आ जाएगा। अब हमें जब जीरो से भाग करेंगे तो हमें प्रायिकता क्या ज्ञात करना है, पी ई बाई एफ ज्ञात करना है, तो आप लिख सकते हो कि पी ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा, पी एफ हो जाएगा। चलिए वैल्यू पुट करो, इसकी वैल्यू जीरो, इसकी वैल्यू कितना वन बाई फोर बराबर कितना जीरो। तो बहुत आसान आसान क्वेश्चन था, देखो इतना आसानी से सॉल्व कर लिया, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। ये हो गया सात नंबर। फिर आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर कह रहा है एक पासे को तीन बार उछाला जाता है, ठीक है। अभी तक हम आ गए थे कि सिक्के पर, अब हम पासे पर आ रहे हैं। पासे पर आ रहे हैं तो पासे पर ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि पासा एक अलग चीज होता है, ठीक है, सिक्का एक अलग चीज होता है। तो हमने एक बार आपको बताया था खेल खेल में आइए प्रायिकता पढ़ते तो वहां से जाके पासे को, क्योंकि छह चौक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह घटना यहाँ बनाएंगे तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, उससे आप देख लोगे तो आसानी से समझ जाओगे, कोई विशेष जरूरत नहीं। बस हम आपको क्वेश्चन को कैसे लिखते हैं वो समझाते हैं, हमें पूरी घटना लिखना भी नहीं है, लिखना होगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो पूरी घटना को हम नहीं लिखेंगे, बस हम क्वेश्चन सॉल्व करने का मेथड सीखते हैं कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करें। कह रहा है एक पासे को तीन बार उछाला गया, एक पासे को तीन बार उछालोगे तो एन एस बराबर निकालोगे। अगर एक पासे एक बार उछालोगे तो एक से छः नंबर तक होते हैं, दूसरी बार उछालोगे तब भी कितना आएगा छः रहेगा, तीसरी बार उछालोगे तो तीन, एक दूसरे से स्वतंत्र होती है, तो ये 216 घटना होगी। यानी एक पासे को तीन बार उछालने पर जो तो 216, तो 216 आप जानते हो लिखने में बहुत टाइम, इसलिए हमने कहा खेल खेल में प्रायिकता पढ़ते हैं, वहां से अच्छे से पढ़ाएं और पासे एक साथ खेलते हुए प्रायिकता पढ़ते हैं। उस वीडियो को देखोगे तो आपको बहुत आसानी से ये मिल जाएगा, तो आप जरूर जाके देख लीजिएगा। अब हम घटना पे आते हैं। ये हमारे पास कहा गया एक घटना है कि तीसरी उछाल पर संख्या चार प्रकट होना, यानी जब तीसरी उछाल लिया जाए तो उसमें संख्या क्या आ जाए, चार आ जाए। और कह रहा है कि पहली दो उछालों पर छह और पांच प्रकट होता है। तो इसमें अगर हम संख्या निकालें तो क्या कहोगे, अगर इसको निकाला जाए तो ये कहोगे one comma one comma four, क्योंकि क्या है तीसरी उछाल पर संख्या चार प्रकट, तो वन कामा वन। फिर इसके बाद ऐसे ले लोगे one comma two comma four होगा, फिर ऐसे ले लेंगे one comma three comma four, ऐसे बहुत सारे नंबर आते चले जाएंगे। ऐसे ये भी आता सिक्स फाइव फोर आएगा और ऐसे लिखते हुए सिक्स सिक्स फोर, ये बहुत सारे ऐसे नंबर मिलते हुए चले जाएंगे, लेकिन जिस नंबर की हमें जरूरत वही नंबर हम केवल लिखते हैं, बहुत ज़्यादा नंबर इससे कोई मतलब नहीं। बहुत सारे ऐसे नंबर आते जाएंगे, इसलिए डैश लगा हुआ क्योंकि इसमें नंबर आप लिखोगे तो बहुत ज़्यादा बस छोड़ देंगे, क्योंकि लास्ट में कितना अभी टू वन फोर मिलेगा, ये one three one four four मिलेगा, बहुत सारे ऐसे नंबर मिलते जाएंगे। आप सीखे, हमने कहा पीछे जाके वीडियो देख लीजिएगा कि इस आइए पास के साथ खेलते हुए प्रायिकता पढ़ते हैं। एफ है, अब एफ की बात करते हैं तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि पहले दो उछालों पर क्रमशः, क्या लिखा हुआ है कि पहली दो उछालों पर क्रमशः क्रमशः छः और पा, पाँच प्रकट होना, छः तथा पाँच प्रकट होना। अगर होता है तो चलिए देखते हैं कौन कौन से हो सकते हैं। अगर निकालोगे तो पहले छः पाँच, पहली और दूसरी उछाल पे छः होना चाहिए, पाँच, तीसरे उछाल पता नहीं तो कहोगे एक होगा कि नहीं, क्योंकि तीसरे का पता नहीं। फिर देखो अगर निकालेंगे सिक्स फाइव फिर टू होगा, तीसरे का पता नहीं इसीलिए कंडीशन हो रहा है सिक्स फाइव थ्री हो जाएगा, या तो आया रहा होगा सिक्स फाइव फोर आया रहा होगा, या सिक्स फाइव और ये फाइव आया रहा होगा, या सिक्स फाइव सिक्स आ रहा होगा। यही तो प्रकट होगा, क्योंकि पहले दूसरे पे छः पाँच पाँच हुआ, लेकिन तीसरी उछाल का पता नहीं, तो कहोगे उछालोगे या तो एक आ सकता है, या तो दो, या तो तीन, या तो छः तक, इससे नंबर ज़्यादा कोई ये नहीं आ सकता। अब दोनों में आप क्या कर लो, कॉमन ले लो। अगर आप कॉमन ले लेते हैं ई इंटरसेक्शन एफ, तो देखो इसमें चार है, चार वाला अंक है, तो चार कहाँ पे, यही तो एक अंक, इसीलिए तो हमने इसको लिख दिया था। तो देखो कितना कॉमन हो गया, six comma five comma four, ये दोनों में मिलेगा इसलिए हो गया। अब आप निकाल लो कि अगर ले लेते हैं पी एफ, डायरेक्ट निकालो पी एफ, तो आप जानते हो फार्मूला कितना, एन एफ बटे, तो एन एफ बटे कितना, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है तो छः बटा कितना दो सौ सोलह, ये हो जाएगा। और पी निकालते हैं, ई इंटरसेक्शन एफ निकालो तो ये क्या होगा, एन, इसमें कितनी वैल्यू एक, और टोटल वैल्यू कितना होता है दो सौ सोलह। अभी हमने बताया था फार्मूला, इसकी वैल्यू एक नंबर है तो ज़्यादा फार्मूला लिखते हुए टाइम ना वेस्ट करते हुए। अब हम इसमें फार्मूला ऐसे डायरेक्ट लिखो पी ई बाई एफ, तो आप जानते हो फार्मूला क्या होता है, पी ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा, पी एफ होगा। वैल्यू पुट करो, इसकी वैल्यू कितना एक बटे दो सौ सोलह और ये कितना छः बटे दो सौ सोलह, ये आ चुका है। तो देखो ये इससे कैंसिल आउट हो गया, तो एक बटा कितना छः आ गया। तो बस हमें इतना ही सॉल्व करना था। ये क्वेश्चन नंबर कितना था, एट था। तो बहुत आसानी से हमने सॉल्व कर लिया, आपको समझ में भी आ चुका होगा, कोई दिक्कत नहीं रही होगी कि कोई दिक्कत होगी। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आठ नंबर में बस एक ही क्वेश्चन था, ये हो चुका। चलिए इसका स्क्रीनशॉट आप ले चुके होंगे, एक सेकंड हम रफ कर देते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखो नौ नंबर क्वेश्चन है, थोड़ा सा हम्म।
अच्छा क्वेश्चन है। आप तो देखो एक पारिवारिक चित्र में मतलब फोटो खिंचवाने गए, फोटो खिंचवाने आप तो मोबाइल यूज करते होंगे, फोटो बहुत खिंचवाते होंगे, लेकिन अपने मम्मी पापा के साथ कम खिंचवाते होंगे। जो खिंचवाता होगा उसके लिए देखो क्या कह रहा है, एक परिवार में माता है, माता को इंग्लिश क्या बोलते हैं, मदर। और फिर क्या कह रहा है कि पिता है, तो पिता को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, फादर बोलते हैं। और फिर क्या बोलते हैं, पुत्र, पुत्र को इंग्लिश में बोलते हैं सन, ये तो बोलते हैं। तो हम सबका कैपिटल वर्ड लेकर इसमें एक समष्टि बनाते हैं, यानी पर्दा समष्टि बनाते हैं जिसको आसानी से कर सकें। मदर का एम ले लेते हैं, फादर का एफ ले लेते हैं और सन का एस ले लेते हैं। तो सबका लेने के बाद आप बनाइए, जैसे कह रहा है एक घटना। <coughs> देखो तीन व्यक्तियों की एक क्या है, फोटो खिंचवाना है। अब फोटो खिंचवाना हो तो आप कैसे फोटो खिंचवाओगे? आप कहोगे कि आप क्या सन है उसका पुत्र है, अगर उसका पुत्र है तो वो बहुत प्यारा है, अगर प्यारा होगा तो मम्मी इस साइड रहेंगे, फादर इस साइड रहेंगे, ये तो रहेगा। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा परिवार है जहां पर कि फादर यहाँ पे लेकिन बच्चा बहुत प्यारा है, तो आप कहोगे कि बच्चे में बीच में रखा जाए। सिंपल सा है, आप बच्चे, आप अगर बच्चे होंगे तो अपने पापा मम्मी के बीच में रहना चाहोगे ना, लेकिन फादर किनारे हो गए, मम्मी किनारे हो गए, लेकिन लेफ्ट राइट में तो मम्मी इधर भी तो खड़ी हो सकती हैं। देखो मम्मी यहाँ पे खड़ी हो गई तब भी सही है, अब भी तो सही है ना। लेकिन आप पापा से अपने क्या करते हो, गुस्सा हो, सपोज कर लीजिए अपने पापा से गुस्सा हो लेकिन फोटो खिंचवाने समय गए हो तो आप अपने पापा के साथ फोटो नहीं खिंचवाना चाहोगे, तो कहोगे नहीं हम आपके साथ नहीं रहेंगे। तो आप क्या करें, अपने पापा से गुस्सा हो, ये तो कह रहे हैं पापा से गुस्सा हो। जब पापा से गुस्सा हो तो आपकी, या मान लीजिए मम्मी से गुस्सा हो, किसी से भी, तो हमने ये कहा कि यार पापा से गुस्सा हो तो मम्मी तो बीच में आएंगे कि नहीं, फादर इधर चले गए, क्योंकि पापा से गुस्सा हो ना, हमने कहा आपने पैसा मांगा लेकिन आपने पापा ने नहीं दिया, तो फोटो खिंचवाना था, तो मम्मी को आप पास में लेके आओगे, क्योंकि आप पापा के बगल नहीं जाना चाहोगे कि अगर पापा के तो फादर किनारे चले गए, मम्मी बीच में आ गए, सन बीच किनारे आ गया, लेकिन आप फादर तो इधर भी तो हो सकता है, क्या इधर नहीं कर सकते हो? मम्मी तब भी तो आप अपने पापा से गुस्से में थे जिसके कारण मम्मी बीच में आई। सपोज कर लीजिए अब आप मम्मी से गुस्सा हो, आपने खाना मांगा लेकिन नहीं दिया मम्मी ने, तो आपको कहा जाके निकाल लो, कुछ भी बात ऐसी हुई तो मम्मी से गुस्सा हो तो कहोगे मम्मी हम नहीं बोलेंगे, तो मम्मी को किनारे कर दो। आपकी फादर आप अपना काम सारा फादर से चलवाते हो तो चलवा रहे हो, ये हो गया। फिर एस इधर हो जाए, एफ और एम हो जाए। देखो पर्दा समष्टि बन गई। ये चीज इसका था कि हमने बना लिया। कितनी घटना बनी, छह। अगर हम देखते हैं इसमें कितनी घटना टोटल बन गई? छः। तो छह घटना ये आपके बन गए। जब छह बन गए, अब आप आ जाइए, जैसा क्वेश्चन कहता वैसे हम देख लेते हैं। कह रहा है एक, ये एक घटना है जिसमें यह कहा गया पुत्र एक सिरे पर खड़ा है, यानी पुत्र क्या है? पुत्र एक सिरे पर खड़ा है। अब पुत्र एक सिरे पर खड़ा है तो कौन है सिरे पर खड़ा है? पुत्र का मतलब एस, एस कहाँ है? यहां पे खड़ा हुआ है। एस एम एफ, यहां पे भी तो एक सिरे पर, एफ एम एस ये भी यहां पे भी है, एम एफ एस यहां पे भी तो है, एस एफ एम, ये पुत्र एक सिरे पर हो गया। फिर कहा गया पिता मध्य में खड़े हो, पिता मध्य में खड़े हैं, तो एफ क्या है? क्या कहा गया? पिता मध्य में खड़े हैं। अगर आपके पिता मध्य में खड़े हैं तो ढूंढो कहाँ बीच में, क्योंकि दोनों के प्यारे हैं। तो ये देखो इसमें कितना पिता है ना, एफ का मतलब ये हो गया या एस एफ एम हो गया। अब आप देखो दोनों का हो गया। हमें क्या निकालना होता है कि इसमें इंटरसेक्शन अगर दोनों को ले लेते हैं, ई इंटरसेक्शन एफ निकालो तो कॉमन क्या होगा, यहां पर भी ये है, ये ये है और एफ ये दो कॉमन हो गया। तो आप क्या कर दीजिए, इनको ले लीजिए, यानी एम एफ एस और एस एफ एम, ये इसमें कॉमन हो गया। तो हमें probability किसका निकाल, पी एफ का निकालना होता है। तो पी एफ बराबर क्या पढ़े हो आप, यही तो पढ़े हो, एन एफ बटा एन एस। तो आप देखो एफ एन एफ की वैल्यू कितना है, एक दो एलिमेंट हो गया, और इसमें कितना एन एस में छः है। फिर अगला हम निकाल लेते हैं पी ई इंटरसेक्शन एफ निकालो, तो आप कहोगे कि एन ई इंटरसेक्शन एफ बटे क्या होगा, एन एस हो जाएगा। अगर आप वैल्यू बात करते हैं तो इसकी वैल्यू कितना है, ई इंटरसेक्शन एफ की वैल्यू हमने कितना दो निकाला है, और इसकी वैल्यू कितना है छः। तो ये आ गया, काटना चाहो दो तिहाई छः हो जाएगा, एक बटा तीन, और ये भी काट देंगे तो एक बटा तीन आ गया। आपको कहा गया था जो प्रायिकता निकालना वो क्या करना है, पी ई बाई एफ निकालना है। ई बाई एफ तो हमने कहा था ऊपर जो रहेगा वो इंटरसेक्शन रहेगा दोनों का, ई इंटरसेक्शन एफ, और नीचे एफ है तो आप क्या लिखोगे, पी एफ लिखोगे। वैल्यू रखो वन बाई थ्री और वन बाई थ्री, तो ये देखो दोनों कट गया, बराबर कितना वन आ गया। तो हमें ये चीज़ सॉल्व करना था जिन्हों हमने आसानी से निकाल लिया, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि कोई इसमें प्रॉब्लम रही होगी। आप स्क्रीनशॉट इसका ले लो, फिर आगे देखते हैं।
स्क्रीनशॉट आपने ले लिया, आपको कोई समस्या नहीं होगी, कोई कोई समस्या होगी क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं आप आसानी से सीख भी चुके होंगे, इसमें आपको कोई समस्या नहीं रहेगी। बस हमारे साथ ऐसे जुड़े रहे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व करते, वीडियो को आपको समझते रहिए, मस्त रहिए अपनी लाइफ में और पढ़ते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब करिए, वीडियो देख लें। Thank you so much.